So hi guys, welcome back in College Gyan twenty four partners of EduGrown. मैं हूं आशीष सिंह, आपका कॉलेज काउंसलर। I hope आप सब लोग अच्छे और सेफ होंगे। तो यार आज का ये जो वीडियो बहुत स्पेशल होने वाला है, ये वीडियो खासकर डिप्लोमा कैंडिडेट के लिए है। वो डिप्लोमा कैंडिडेट जो अब प्लान कर रहे हैं फर्दर बी बीटेक करने के लिए Lateral Entry की हेल्प से। तो प्रीवियसली मैंने एक वीडियो बनाया था लीट एग्ज़ाम को लेके, Lateral Entry एंट्रेंस टेस्ट को लेकर मैंने एक वीडियो बनाया था, किस तरीके से एग्ज़ाम देके अच्छे कॉलेजेस मिल सकते हैं डिप्लोमा वालों को इंजीनियरिंग करने के लिए, लाइक that, है ना। तो उसमें मैंने मैक्सिमम जो आ, कमेंट देखे बच्चों के, तो यार वो टॉप कॉलेज के बारे में हमसे पूछ रहे थे, सर कुछ ना कुछ टॉप कॉलेज के बारे में कुछ तो बताइए, है ना। तो यार ये वीडियो आप ही के लिए है और मैं आज इस वीडियो में काफ़ी मेहनत करने के बाद, काफ़ी जगहों से डाटा कलेक्ट करने के बाद फाइनली इंडिया के टॉप टेन गवर्नमेंट कॉलेज की लिस्ट आपको देने वाला हूँ, उसकी एडमिशन प्रोसेस बताने वाला हूँ, फीस बताने वाला हूँ, कौन लोग एडमिशन ले सकते हैं, कौन नहीं ले सकते, ये सब चीज़ बताने वाला हूँ। और ये जो कॉलेजेस हैं ये Lateral Entry का कुछ कोई कुछ कॉलेजेस ऐसे हैं जो लीट का एग्जाम करा के लेती है, कुछ डायरेक्ट भी ले लेते हैं, डायरेक्ट डिप्लोमा के मेरिट बेस पे भी कुछ कॉलेजेस जो हैं वो आपको एंट्री दे देते हैं, ठीक है। तो यार लेट नहीं करते हैं, चलते हैं स्क्रीन पर और आज के सेशन को स्टार्ट करते हैं। बट एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करना, वीडियो का नोटिफिकेशन ऑन कर लो ताकि रेगुलरली आपको ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियोस मिलते रहें। तो चलिए शुरू करते हैं। सो गाइस, ये रही लिस्ट आपके स्क्रीन पे, top ten lateral entry government engineering college in India. बहुत मेहनत से यार हमने रेडी किया है, काफ़ी डाटा कलेक्ट किया है, आपको बहुत अच्छा लगेगा ये वीडियो, ट्रस्ट मी। तो यार शुरू करते हैं। तो देखो यार, इंडिया में Lateral Entry के एडमिशन के लिए कोई टॉप के गवर्नमेंट कॉलेज में देखा जाए तो Delhi technological university D T U number one पे आता है, ठीक है। अब न्यू दिल्ली में है ये कॉलेज, ठीक। बाकी आप पढ़ सकते हो कॉलेज के बारे में, काफ़ी एफिलिएशन वगैरह, ये खुद की अपनी यूनिवर्सिटी है तो खुद ही का चलेगा। कोर्सेज की बात कर लेते हैं यहाँ पे। तो देखो यार, यहाँ पे बीटेक के काफ़ी सारे कोर्सेज कराए जाते हैं। बीटेक Lateral Entry की बात करें तो देखो यार, ये कॉलेज नंबर वन पे, आ, वैसे मैं इस कॉलेज को सोच रहा था कि यार थोड़ा सा नीचे रखूं, बट नंबर वन पे मुझे रखना पड़ा। रीज़न क्या है यार, इस कॉलेज की प्लेसमेंट वगैरह बहुत धांसू है, ठीक है। प्रॉब्लम क्यों आ रहा था, क्यों मैं इसको फर्स्ट पे नहीं रखना चाह रहा था, रीज़न ये था यार इसकी जो फीस है, ठीक है। उसके बाद यार जो इनमें जो सीटें खाली, बहुत कम सीट रहते हैं, बहुत ही कम सीट है यार। कैसे ये सीट करते हैं, बाकी जो I T J E के थ्रू जो भर लेते हैं, बाकी कुछ बचे खुचे जो कुछ ब्रांचेस है जिसमें कुछ दो सीट कुछ एक सीट खाली रह, रह जाता है, then वो लीट एग्जाम के थ्रू आपको ये देते हैं। क्लियर है। बस यही मुझे बेकार लगा, अदरवाइज मैं इसको वन पे पूरी तरीके से मैं सहमत हूँ इसको। कुछ चीज़ें देखा जाए, प्लेसमेंट की बात किया जाए तो नंबर वन प्लेसमेंट होता है इस कॉलेज में। अगर आप गए हो तो प्लेसमेंट होके ही निकलोगे यहाँ से, इतना अच्छा कॉलेज है ये। बस फीस और वही सीट इतनी कमी होती है, आपको मन चाहा ब्रांचेस नहीं मिल पाता है। लाइक ज़्यादातर ब्रांचेस की बात किया जाए तो यहाँ पे आपको इंजीनियरिंग फिजिक्स हो गया, बायोटेक्नोलॉजी हो गया, यही सब मिल पाएगा। कोर ब्रांचेस तो मिलना बड़ा मुश्किल होता है, सीट ही नहीं खाली होता है, I I T J E उसी सबसे भर जाता है सीट, है ना। अब फीस एंड एलिजिबिलिटी की बात किया जाए तो बीटेक की बात करूंगा मैं, सिर्फ वन पॉइंट नाइन लाख एक साल की फीस, दो लाख के आसपास पर ईयर की फीस है यार इस कॉलेज का। इसीलिए मैं कह रहा था थोड़ा सा दिमाग की दही करता है। एडमिशन की बात किया जाए तो Delhi technological university D T U lateral entry entrance test, D T U अपना खुद का लीट एग्जाम कराती है, तो आप उस एग्जाम को क्वालिफाई करके आप direct second year B E BTech में एडमिशन ले सकते हो, ठीक है। और यहाँ पे आप all over India candidate apply कर सकते हैं। बट प्रॉब्लम यह है कि जो दिल्ली के जो कैंडिडेट है जिन्होंने दिल्ली से अपना डिप्लोमा किया है उनके लिए पचासी परसेंट सीट उनके लिए रखा जाता है, बाकी के कुछ पच्चीस परसेंट बीस बीस परसेंट पच्चीस परसेंट की जो सीट है वो आउटसाइडर के लिए रहता है, ठीक है। I hope D T U के लिए आपको क्लियर हो गया होगा। तो दूसरे नंबर पे आता है lateral entry entrance lateral entry engineering government college की बात करें टॉप की, तो टॉप टू पे आता है हमारा जादवपुर यूनिवर्सिटी, ठीक है, जे यू कोलकाता ये आता है। बाकी आप देख सकते हो नाइनटीन ज़ीरो सिक्स में बहुत ही पुराना यार ये कॉलेज है और बहुत ही पुराने में ये कॉलेज बना हुआ था, ठीक है। Bengal technical institute and was converted into Jadavpur university. पहले इसे बंगाल टेक्निकल इंस्टीट्यूट बोला जाता था, बाद में इसे नाइनटीन फिफ्टी फाइव के आसपास जादवपुर यूनिवर्सिटी नाम रख दिया गया है, ठीक है। कोर्सेज की बात किया जाए तो यहाँ पे आपको बहुत सारे कोर्सेज अलग अलग मिल जाएंगे। बस बीई बीटेक में बात करें तो काफ़ी सारे ब्रांचेस आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएंगे, ठीक है। आ, बाकी इस आर्टिकल का मैं लिंक दे दूंगा, आप आराम से फुर्सत में पढ़ते रहना, डिस्क्रिप्शन में आपको वीडियो का लिंक मिल जाएगा। फीस एंड एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की बात करें तो फीस यार ना के बराबर है, चौबीस सौ रुपये एक साल की फीस है, दो हज़ार चार सौ रुपये एक साल का फीस है। तो यार अगर आपका डिप्लोमा के बाद अगर आप चाहते हो कि एक अच्छा टॉप गवर्नमेंट कॉलेज आपको मिले बी बीटेक इंजीनियरिंग करने के लिए, then यार ये कॉलेज अगर आपको मिल रहा है ना तो बिल्कुल भी मत छोड़ना। डी टी यू के चक्कर में इसको बिल्कुल मत छोड़ना, that is also best college, ठीक है। फीस भी कुछ नहीं है यार, चौबीस सौ तो आप अपना पीने और खाने में ही निकाल देते होगे, लाइक that, ठीक है। एडमिशन की बात करते हैं तो यहाँ पे वेस्ट बंगाल जेलेट का एग्जाम लेती है, J E L E T joint entrance, ठीक है, ये एग्जाम कराती है, joint entrance lateral entry test कराती है। ये एग्जाम क्वालिफाई करोगे तभी इस कॉलेज में आपको as a lateral entry admission मिलेगा। बाकी जो I I T J E वगैरह होता है, वेस्ट बंगाल जे ई होता है, उसके थ्रू एडमिशन होता है। और आप लेटरल एंट्री की बात करें तो उसके लिए आपको J E L E T का एग्जाम देके आपको लेटरल एंट्री यहाँ पे मिलेगा। और यहाँ पे जो कैंडिडेट कौन अप्लाई कर सकते हैं, यहाँ पे ऑल ओवर इंडिया से आप अप्लाई नहीं कर पाओगे। जो भी वेस्ट बंगाल के जो कैंडिडेट है, जिनके पास वेस्ट बंगाल का डोमिसाइल है, वही कैंडिडेट इस कॉलेज के लिए अप्लाई कर पाएंगे।
चलिए आगे चलते हैं। आगे आता है तीसरे नंबर पे, तो Harcourt Butler technology university H B T U Kanpur. इस कॉलेज को तीसरे नंबर पे टॉप थ्री कॉलेज पे रखा गया है as a lateral entry government engineering college के नाम से, ठीक है। तो ये भी कॉलेज के बारे में आप पढ़ सकते हो, बहुत डिटेल में यहाँ पे दिया है, आपके काम की चीज़ें यहाँ मिल जाएंगी। कोर्सेज की बात करें तो काफ़ी सारे कोर्सेज यहाँ पे बी बीटेक में आपको मिल जाएंगे, चार साल के ड्यूरेशन के कोर्सेज रहेंगे। यहाँ पे आई I T J E जो होता है उसके थ्रू एडमिशन लिया जाता है, तब आपको इंजीनियरिंग करने को मिलता है। और अगर डिप्लोमा आपने कर रखा है then lateral entry लेना चाहते हो तो आपको डायरेक्ट यहाँ पे लेटरल एंट्री एडमिशन एग्जाम के थ्रू यहाँ पे मिल जाता है। अब अपन फीस एंड एलिजिबिलिटी की बात कर लेते हैं तो लगभग वन पॉइंट थ्री फाइव लाख एक साल की फीस है, फर्स्ट ईयर की फीस, यानी एक एक साल की फीस है ना, तो लगभग आपको one point three five lakh per year आपको यहाँ पे पैसा देना पड़ेगा, ठीक है। एडमिशन की बात करते हैं तो H B T U LEET exam खुद अपना कराती है, है ना, तो उसके थ्रू आपका यहाँ पे एडमिशन होता है, आ, ओके। या फिर Uttar Pradesh lateral entrance exam U P S double E के का जो एग्जाम होता है इसके थ्रू भी आपको यहाँ पे लेटरल एंट्री का एडमिशन मिल जाता है, ठीक है। चलिए आगे हम बात करते हैं चौथे नंबर पे, तो टॉप फोर पे आता है हमारा कॉलेज ऑफ इंजीनियरिंग पुणे, ठीक है। बहुत अच्छा कॉलेज है यार, आ, बहुत नामी कॉलेज है, बहुत अच्छे से इसके बारे में सब लोग जानते भी हैं। इसमें भी बीटेक लेटरल में काफ़ी सारे सिविल हो गया, इंस्ट्रूमेंट हो गया, electrical engineering, telecommunication, computer science हो गया, mechanical engineering, production engineering, electrical engineering, ये काफ़ी सारे कोर्सेज आपको मिल जाएंगे। फीस एंड एलिजिबिलिटी की बात करें तो बीटेक की चालीस हज़ार पाँच सौ रुपये पर ईयर आपकी यहाँ पे फीस रहेगी। आसपास इसके ये सालों के साथ, साल के साथ ऊपर नीचे हो जाता है, बट अप्रोक्सीमेट वैल्यू मैं आपको बता रहा हूँ। एडमिशन की बात किया जाए तो Maharashtra direct second year engineering exam होता है, उसके थ्रू आपको यहाँ पे एंट्री मिलता है। और candidate doing their diploma from Maharashtra, यहाँ पे एडमिशन कौन लोग अप्लाई कर पाएंगे, तो अगर आपने महाराष्ट्र से डिप्लोमा, महाराष्ट्र के किसी भी कॉलेज से डिप्लोमा किया, आप भले महाराष्ट्र के नहीं हो, आपका डोमिसाइल महाराष्ट्र का नहीं है, आप किसी दूसरे स्टेट से हो, बट अगर आपने महाराष्ट्र से डिप्लोमा कंप्लीट किया है then आप यहाँ पे एलिजिबल हो अप्लाई करने के लिए, कोई भी दिक्कत नहीं है, आप बड़े आराम से अप्लाई कर पाओगे, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं तो पांचवें नंबर पे मैंने रखा है J C Bose university of science and technology Faridabad. तो यार ये पांचवें नंबर पे कॉलेज हमने रखा है। यार देखो ये मेरे अकॉर्डिंग ये सब मैंने अपने जो डाटा कलेक्ट किया है, जो मीडिया की हेल्प लिया है, जो फीडबैक्स वगैरह मैंने पढ़ा है, उसके अकॉर्डिंग मैंने डाटा रेडी किया है। अगर ऐसा हो कि आपको लगता है कि नहीं सर ये कॉलेज होना चाहिए टॉप फोर पे, टॉप थ्री पे, तो आप ज़रूर कमेंट में हमें सजेस्ट करें। इससे क्या होगा कि और भी दूसरे स्टूडेंट्स जब देखेंगे कमेंट तो उनको भी थोड़ी सी हेल्प होगी, कंपेरिजन करने को मिलेगा, ठीक है। चलिए ये मेरे मेरे पर्सपेक्टिव के अकॉर्डिंग मैंने लिस्ट रेडी किया है, ठीक है। तो जेसी बोस यूनिवर्सिटी पांचवें नंबर पे है। अगर आप लेटरल एंट्री एडमिशन इंजीनियरिंग करना चाहते हो then Fifth government college. तो यहाँ की बात किया जाए तो आप देख लो कोर्सेज में काफ़ी सारे कोर्सेज, इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग की बात किया जाए, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी हो गया, सिविल इंजीनियरिंग, मैकेनिकल इंजीनियरिंग, ठीक है, इलेक्ट्रॉनिक एंड कम्युनिकेशन, काफ़ी सारे Lateral Entry के कोर्सेज आपको मिल जाएंगे। फीस एंड एलिजिबिलिटी की बात करें तो यहाँ पे बीटेक की एटी थ्री थाउजेंड के आसपास आपकी फीस रहेगी पर ईयर, क्लियर है। और एडमिशन सेक्शन में चले तो Haryana lateral entry entrance test के थ्रू यहाँ पे एडमिशन मिलता है। और यहाँ सिर्फ और सिर्फ हरियाणा डोमिसाइल के जो हरियाणा के निवासी जो हैं, हरियाणा डोमिसाइल कैंडिडेट हैं, वही अप्लाई कर पाएंगे, ठीक है। चलिए ये हो गया। सिक्स नंबर पे चलते हैं तो सिक्स टॉप सिक्स जो कॉलेज है वो है Cochin University of Science and Technology, CUSAT Kochi, ठीक है। इसकी बात करें तो कोर्सेज में आप इसके डिटेल वगैरह आप पढ़ सकते हो। कोर्सेज में भी काफ़ी सारे कोर्सेज यहाँ पे आप देख सकते हो मिल रहा है। फीस एंड एलिजिबिलिटी की बात करें तो यहाँ पे बीटेक में फोर्टी सिक्स थाउजेंड के आसपास पर ईयर आपके यहाँ पे फीस रहेगी। और एडमिशन की बात किया जाए तो एडमिशन यहाँ पे ओनली केरला कैंडिडेट, अगर आप केरला के हो, केरला के, के किसी भी स्टेट सिटी से हो, then आप अप्लाई कर पाओगे, क्लियर है। और इसका जो एग्जाम होता है Kerala BTech lateral entry exam होता है, केरला एल ई टी एग्जाम होता है, इसके थ्रू यहाँ पे एडमिशन मिलती है, ठीक है। नाउ आगे चलते हैं, सातवें नंबर पे आता है टॉप सेवन जो कॉलेज है Birsa Institute of Technology, B I T Sindri Dhanbad का कॉलेज है, ठीक है। इसके बारे में डिटेल वगैरह है, आप यहाँ पे देख सकते हो। नाइनटीन फोर्टी नाइन में ये कॉलेज बना था, काफ़ी पुराना कॉलेज है ये। आगे कोर्सेज वगैरह की बात करें तो बीटेक में mechanical, electrical, metallurgical, mechanical engineering, heat power engineering, machine design, production technology, ये सब आपको देखने को मिल जाएगा। फीस एंड एलिजिबिलिटी की बात किया जाए तो बीटेक में यहाँ पे बीस हज़ार के आसपास पर ईयर फीस रहेगी आपको। और एडमिशन की बात किया जाए तो यहाँ पे Jharkhand diploma to degree entrance competitive exam J E C J J C E C E L E exam के थ्रू आपको यहाँ पे Lateral Entry एडमिशन मिलता है। और यहाँ पे सिर्फ ओनली झारखंड डोमिसाइल कैंडिडेट जो है वही अप्लाई कर पाएंगे इस कॉलेज के लिए, ठीक है। और specially for lateral entry exam की बात कर रहा हूँ, ओके। आगे है एल डी, आठवें नंबर पे, टॉप एट नंबर एट्थ पे मैंने रखा है L D college of engineering L D C E Ahmedabad का, ठीक है। यहाँ पे बात किया जाए तो काफ़ी सारे बी के तो काफ़ी सारे कोर्सेज आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएंगे, काफ़ी लगभग जितने कोर ब्रांच है सबके सब मिल जाएंगे। फीस एंड एलिजिबिलिटी की बात करें तो यहाँ पे दो हज़ार आठ सौ साठ रुपये के आसपास इसकी फीस है। फीस बहुत कम है, थोड़ा सा प्लेसमेंट वगैरह डाउन है, बट बाकी सब बहुत अच्छा है कॉलेज का, क्लियर है, गवर्नमेंट कॉलेज है, फिर तो आप समझ ही सकते हो। एडमिशन की बात करें तो Gujarat diploma to degree engineering admission, यहाँ पे डायरेक्ट एडमिशन होता है। जी हाँ, डायरेक्ट एडमिशन। आपका जो डिप्लोमा में जो भी आपने मेरिट इकट्ठा किया है, जो भी आपके सी जी पी ए है, उसके अकॉर्डिंग डायरेक्ट एडमिशन यहाँ पे मिल जाएगा इस कॉलेज में, ठीक है। और ऑल ओवर इंडिया कैंडिडेट, ठीक है, ऑल ओवर इंडिया के कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन आउटसाइडर के लिए, मतलब गुजरात के बाहर से अगर आप कहीं से अप्लाई कर रहे हो तो आपके लिए पाँच से दस परसेंट ही सीट रखा गया है। बाकी अगर गुजरात के कैंडिडेट हैं then आप डायरेक्ट यहाँ पे एडमिशन लेने जा सकते हो। अपने अच्छा खासा नंबर अगर रखा है, ये अपनी खुद ही बता देती है, कॉलेज में कॉल करके पूछ लोगे तो वो बता देंगी कि अगर आपका एटी नाइन या एटी फाइव से ऊपर है then आप अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद इनकी मेरिट लिस्ट निकलती है, उसमें अगर आपका नाम है then आपको एडमिशन हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं होगी, ठीक है। आगे बात करते हैं नाइन्थ नंबर पे, तो Jabalpur engineering college J E C Jabalpur को रखा हूं मैं लेटरल एंट्री लेटरल इंजीनियरिंग के लिए, ठीक है। तो यहाँ पे पढ़ सकते हो, जबलपुर काफ़ी नामी है, एम पी के हो तो आप बहुत अच्छे से इस कॉलेज के बारे में जानते हो, है ना। कोर्सेज की बात करें तो बैचलर ऑफ इंजीनियरिंग के काफ़ी सारे कोर्सेज आपको यहाँ पे मिल जाएंगे, ठीक है। फीस एंड एलिजिबिलिटी की बात करें तो यहाँ पे बाईस हज़ार तीन सौ के आसपास पर ईयर आपकी फीस लगेगी। फीस तो बड़ा कम है, कोई दिक्कत नहीं है। एडमिशन की बात किया जाए तो Madhya Pradesh B Tech lateral entry admission, direct admission, कोई एग्जाम नहीं देना पड़ता है, मेरिट बेस पे डायरेक्ट एग्जाम हो जाता है और ऑल ओवर इंडिया के कैंडिडेट यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। एम पी वाले को थोड़ा ज़्यादा प्रीफरेंस मिलता है, बट आप ऑल ओवर इंडिया से अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। यार इनका फॉर्म जो है, जितने भी मैंने ये एग्जाम बता रहा हूँ, इनका फॉर्म इसी ये जून जुलाई अगस्त इसी तीन महीने के भी इनका फॉर्म स्टार्ट होता है और क्लोज भी हो जाता है, बच्चों लोगों को पता भी नहीं चलता है। तो जो मैं लिस्ट दिया हूँ तो आप पता करो, कॉलेज के नाम डाल के उनकी कॉलेज की वेबसाइट पे जाओ तो वहाँ पे नोटिफिकेशन दिख जाएगा कि लेटरल लेटरल एंट्री का एडमिशन चालू हो गया, उसकी फॉर्म भरने की लास्ट डेट इतनी है। तो यार यही जून जुलाई अगस्त ये तीन महीने के बीच में ही फॉर्म आता है, तो थोड़ा ध्यान देना, ठीक है। नाउ आगे चलते हैं, दसवें नंबर पर मैंने Assam Assam engineering college A E C Guwahati को रखा है और ये कॉलेज भी काफ़ी ज़बरदस्त कॉलेज है, है ना। टॉप टेन गवर्नमेंट कॉलेज पे रखा हूँ इसको मैं, और भी लेटरल एंट्री के लिए। तो कोर्सेज में बात करें तो बी बीटेक में जितने भी कोर ब्रांचेस है लगभग सारे के सारे आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएंगे। फीस एंड एलिजिबिलिटी की बात करें तो बी लेटरल वालों की लगभग और बी दोनों के लिए ग्यारह हज़ार पर ईयर की फीस है यहाँ पे, इतना भी फीस नहीं है, अच्छी फीस है। एडमिशन की बात करें तो यहाँ पे आपको Assam joint lateral entry exam देना होगा, J L double E exam के थ्रू यहाँ पे एडमिशन होगा और इसके लिए सिर्फ ओनली असम डोमिसाइल कैंडिडेट जो है वही अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। तो इस चीज़ का ध्यान रखना। सो गाइज ये थी टॉप टेन लिस्ट कॉलेज की। तो अगर आप लेटरल एंट्री से डिप्लोमा के बाद बी बीटेक करना चाहते हैं, top top ten college government college की तलाश थी, तो यार मैंने आपके लिए ये लिस्ट बना दिया। I hope आपको ये वीडियो काफ़ी पसंद आया होगा और जो भी मैंने ये किया है, अगर आपको लगता है कि सर नहीं इनको और इनको कुछ ज़रूरी नहीं यही और भी गवर्नमेंट कॉलेज हैं, ठीक है, जो आ सकते थे बट वो नहीं आए हैं, तो कुछ ना कुछ वजह की वजह से नहीं आए हैं टॉप टेन में। बट यार ये जो लिस्ट मैंने है ये मेरे पर्सपेक्टिव के हिसाब से, आपको कुछ लगता है तो आप ज़रूर कमेंट करके बताना। और इतना ही नहीं है गाइज, और भी बहुत सारे कॉलेजेस है, आप सर्च करो, कॉलेज को फोन करके पूछो कि लेटरल एंट्री एडमिशन लेना है, क्या क्या क्राइटेरिया है, तो वो खुद बताएंगे, then उसके अकॉर्डिंग आप बड़े आसानी से एडमिशन ले सकते हो, ठीक है।
सो, आशा करता हूँ ये वीडियो काफ़ी हेल्पफुल होगा आपके लिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। आ, मुझे कमेंट ये भी आ रहे थे कि सर प्राइवेट कॉलेज के बारे में बताइए, top ten lateral entry private college के बारे में बताइए ऑल ओवर इंडिया। तो यार उस पर भी हम जरूर आपके लिए वीडियो जल्द से जल्द लेने ले आने की कोशिश करेंगे। तब तक मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good bye, take care and जय हिंद।